हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप लोग? फ्रेंड्स, Sushant Singh Rajput case में मैं आपसे इस वीडियो में कुछ सीधी बातें करूंगा। पहला जो सीधी बात है वह यह है कि अभी हम जैसे Sushant Singh Rajput फैंस के लिए इंतज़ार करने के सिवा और कोई अभी रास्ता नहीं है। मैंने इस केस को जितना समझा है, जितना एनालाइज किया है, जितना रिसर्च किया है, मैं इसी अभी कंक्लूजन पे पहुंचा हूं कि अभी इंतज़ार के सिवा और हमारे पास ऑप्शन नहीं है। और सीबीआई, जैसा आप जानते हैं कि प्रीमियर इंस्टीट्यूशन है और फाइनल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी है, यानी कि इसके ऊपर और कोई नहीं है। इसीलिए हमें सीबीआई पर पूरा भरोसा करना चाहिए। और ये जो सीबीआई की टीम है बहुत ही एफिशिएंट और कॉम्पिटेंट टीम है, बहुत ही एक्सपीरियंस्ड है और इनकी इंटीग्रिटी, इनकी ऑनेस्टी, इनके एक्सपीरियंस पर, इनकी कॉम्पिटेंसी पर हमें कोई शक नहीं करना चाहिए। और ये ऐसी टीम है जिसे कोई इन्फ्लुएंस नहीं कर सकता, कोई प्रेशराइज नहीं कर सकता। इसीलिए हमें पूरा भरोसा रखना चाहिए कि ये टीम हमें इंसाफ दिलाएगी Sushant Singh Rajput के मामले में। सेकंड, आपको याद होगा कि सुनंदा पुष्कर केस में भी कितने दिनों बाद, कितने दिनों बाद एफआईआर फाइल किया था, लगभग एक साल बाद। तो हमें इस केस में भी इंतज़ार करना चाहिए, थोड़ा सा टाइम लगता है, लेकिन अगर हम पेशेंस रखेंगे तो इसका फल मीठा होगा। हाँ, बीच-बीच में हमें ज़रूर अपना आवाज़ उठाना चाहिए, ऐसा नहीं कि पूरा चुपचाप बैठ जाना चाहिए। अपना जो आवाज़ है उसे उठाते रहना चाहिए और वेट करना है पेशेंटली। सेकंड, इसमें कोई लीगल अभी कोई ऑप्शन है, लीगल कोई रेमेडी यूज़ किया जा सकता है कि नहीं, इसके बारे में आपको बता दूं, अभी खास कोई लीगल ऑप्शन नहीं है। आप ज़्यादा से ज़्यादा आरटीआई कर सकते हैं। आरटीआई करेंगे तो सीबीआई का वही उत्तर होगा कि अभी इन्वेस्टिगेशन चल रही है, अभी वो कुछ नहीं बता सकते। वैसे एक आरटीआई ऑलरेडी हो चुका था और उसका यही जवाब आया था। आप पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन कोई भी फाइल कर सकता है सुप्रीम कोर्ट में, लेकिन मुझे लगता है सुप्रीम कोर्ट यही कहेगी कि ये अभी पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन का मामला नहीं है। ऑलरेडी एक पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन जन याचिका मामला फाइल किया हुआ है, अभी वो सुप्रीम कोर्ट में है, उस पर अभी कोई डिसीजन नहीं हुआ है। तो हाँ, अगर फैमिली मेम्बर्स, Sushant Singh Rajput के फैमिली मेम्बर्स अगर कोई पिटिशन फाइल करें कोर्ट में, तो वहाँ शायद कोर्ट कुछ एक्शन ज़रूर ले सकती है। तीसरा एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि मीडिया अभी इस बारे में कुछ नहीं बोल रही है। पहले रिपब्लिक टीवी या कुछ और चैनल्स थे जो इस बारे में बहुत बोलते थे, मुद्दा उठाते थे, डिस्कशन होती थी, एनालिसिस होती थी। अब सब कुछ चुपचाप क्यों हो गया है? तो फ्रेंड्स, अभी चैनल वाले भी क्या करेंगे, मीडिया वाले भी अभी क्या चर्चा करेंगे? देखिए, the ball is in the CBI court. अभी जो कुछ करना है सीबीआई को करना है। अभी क्या एनालिसिस करेंगे, टीवी डिबेट्स में अभी क्या एनालिसिस होगा? जो कुछ एनालिसिस करना था वो हो चुका है। अब सीबीआई एक डिसीजन देगी, सीबीआई कुछ स्टेटमेंट लेकर आएगी, तो इस पर अब क्या डिस्कशन है? तो पुरानी बातें डिस्कस करके भी लोग बोर होंगे। तो जब तक कोई नई अपडेट नहीं आती, हाँ सीबीआई अगर कोई अपडेट देती है, सीबीआई कोई डिसीजन लेती है, तो उस पर फिर से टीवी चैनल्स में डिस्कशन होंगे, एनालिसिस होगी, फिर से ये खबर गर्म रहेगा। तो इसीलिए अभी जो मीडिया वाले कुछ नहीं बोल रहे हैं, तो कुछ बोलने लायक अभी है ही नहीं। वो भी वेट कर रहे हैं कि सीबीआई इस मामले में कुछ बोले, कुछ स्टेटमेंट दे, कुछ नतीजे पर पहुंचे, तो फिर से डिस्कशन शुरू हो। प्रदीप भंडारी जी जो कि आप जानते हैं रिपब्लिक टीवी से जुड़े हुए हैं और अच्छे पत्रकार भी हैं, तो उन्होंने भी यही बोला है एक हाल ही के इंटरव्यू में कि अभी हमें इंतज़ार करना है, वेट करना है। उन्होंने यह भी कहा कि जब कोई जंग लड़ी जाती है तो जंग के अलग अलग फेज़ होते हैं, कभी आपको एग्रेसिव होना पड़ता है और कभी-कभी चुपचाप आपको बैठे रहना पड़ता है और इंतज़ार करना पड़ता है। तो अभी वो चुपचाप बैठे रहने वाला स्टेज है, हमें इंतज़ार करना है पेशेंटली। नेक्स्ट, एक मीडिया में एक खबर आई थी, एक न्यूज़पेपर में इस तरह का एक आंकड़ा बताया गया था कि अभी तक Sushant singh rajput के इन्वेस्टिगेशन में करीब छः करोड़ रुपए खर्च हो चुके हैं। तो ये कोई बड़ी बात नहीं है, Sushant singh rajput के लिए छः करोड़ की अगर छः सौ करोड़ भी खर्च हो तो वो चलेगा। हम सब चाहते हैं कि उनको जस्टिस मिले, इन्वेस्टिगेशन में रुपए खर्च हो वो कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन जस्टिस मिलना चाहिए, क्योंकि ये सिर्फ Sushant singh rajput का मामला नहीं है, ये भारत के 130 करोड़ जनता की जस्टिस का मामला है और ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का मामला है, ये हमारे लीगल सिस्टम का मामला है। इसीलिए इसमें जस्टिस होना चाहिए, समय लगे, पैसे लगे, लेकिन इसमें जस्टिस Sushant singh rajput को मिलना चाहिए। और फाइनली मैं तो यही बोलूँगा कि सीबीआई डायरेक्टली तो कभी कोई किसी को स्टेटमेंट नहीं देती, इनडायरेक्टली भी नहीं देती। ऑफिशियली अगर वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगी तब वो कुछ बोलेगी, या फिर वो कोर्ट को बोलेगी, या फिर पीएमओ ऑफिस में जहाँ पे वो अकाउंटेबल है वहाँ पे बोलेगी। लेकिन कभी-कभी क्या होता है फ्रेंड्स, जो एक्सपर्ट्स होते हैं, जो सीबीआई के काम से वाकिफ़ हैं, जानकार हैं, वो कभी-कभी अपना एनालिसिस करते हैं और वो अपना ओपिनियन देते हैं। तो अभी तक जो ओपिनियन आ रहे हैं एक्सपर्ट से, वो तो यही मतलब बताते हैं कि सीबीआई बहुत ही अच्छा काम कर रही है, एक्टिवली काम कर रही है और ज़रूर कुछ अच्छी खबर हमें मिल सकती है कुछ ही दिनों के बाद। तो ये उनका ओपिनियन, एक्सपर्ट्स का ओपिनियन है जो एनालिसिस करते हैं और जो सीबीआई के काम से वाकिफ़ हैं। तो उनका ये एनालिसिस ही कहता है कि ज़रूर इसमें सीबीआई कुछ हमें अच्छा खबर देगी और जल्द ही देगी। तो फ्रेंड्स, हमें इंतज़ार करना है। ये कुछ सीधी बातें थी जो मुझे लगा कि आपसे की जाए। तो जुड़े रहिएगा चैनल से, मिलूंगा अगले वीडियो में आप लोगों से। Bye bye.